इस वीडियो में गाईज बात करने वाले हैं यूपी स्कोलर्शिप के वारे में जैसा कि आप लोगों को पता अगर आप लोगों ने अपना इस्टेटस चेक किया है अगर इस्टेटस में आपको दिखाया जा रहा है कि बेरीफाइड रिकमंडेड वाइड डिश्टिक स्कोल स्कोलर्शिप कमीटी और गाईज आपके यह देख सकते हो कि जो इस्टेप होते हैं पांच चरण में कंपलीट होता अगर पांचों चरणों में आपका कंपलीट इस्टेटस है तो आपका जो है इस्कालर आ जाएगा जैसा कि आप लोगों को पता है कि अगर आपके चारों पाँचो जो है इस टेप में चरण आपको साइड में आप लोग देख सकते हो यहाँ पर आपको दिखाया जा रहा है अगर पाँचो चरण आपके complete हैं तब आपका जो है इस कालर जो जल्ली सिग्री आ जाएगा तो गाइज जैसा की देख सकते हो पहला रजिस्टेशन की इस्तिती जो है complete हो चुकी है कि इस तारीक को complete हुई यहाँ पर आपको उसकी तारीक दिखाई जा रहे है final summit यहाँ पर जो है 21 तारीक को submit हुआ इस टेटस एट इस इस तारीक को 28 दस दो जारीकिस को फारवर्ड किया था bank account verification bank account भी स्टेटस सही यह verification हो गया verify बाद डिस्टिक बेल फेर आप इसर के द्वारा भी इसे जो है verify कर दिया गया अब जो है यहाँ पर current status जो है यहाँ पर जो scholar है आपके खाते में आना बाकी रह है कि आगर आपका भी यह दिखा रहा है कि verify requirement date by district scholarship तो इसका मतलब यही है कि आपका जो है scholar सिग्री आ जाएगा जिस भी date को forward किया जाएगा तब आपके account में सीधे ही balance आ जाएगा इसका मतलब यह है कि आपको टेंसन लेने की कोई जरूरत नहीं जो है आपका scholar आ जाएगा सिग रही तो गाई जगर आप लोगों को हमारे वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को subscribe करें लाइक करें दोस्तों करें और हमारे चैनल पर educational और टेकनिकल वीडियो मिल जाते हैं जो भी latest जोब निकलती उनकी जानकारी मिलती रहेगी आप लोगों को तो subscribe करना बिलकुल ना चुकिए आप लोगों को बताया उसमें कि किस तरह से आप लोगी scholarship चेक करोगे अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा तो वीडियो के description box में आपको link मिल जाएगी end screen में भी link मिल जाएगी उसको देखकर आप लोगों चेक कर पाऊ गया तो गाई जगर आप का account में जो है scholarship आने वाला है तो thank you guys next video मिलते हैं भाई भाई